सभी साथियों को मेरा जय भीम। तो जैसा कि आज का जो टॉपिक है ब्रह्मा कुमारी के ऊपर है और ब्रह्मा कुमारी नाम की जो संस्था हमारे देश में चलती है आ, उसमें जैसे कि हर संस्था में होता है, जो धार्मिक संस्था है, उसमें अच्छी बातों के बहाने जो पीठ पीछे बुरा काम ही होता है। और अगर आप उसकी नींव आप देखें अ, कोई भी जो धार्मिक संस्था होती है, अगर उसकी नींव में ही व्यभिचार छुपा हो और झूठ छुपा हो, तो फिर उस संस्था को आप कितना ही आप उसको सनातनी बोल दे या उसको दूध से पवित्र कर दे, वो वहाँ पर वो व्यभिचार चालू ही हो जाता है। तो ऐसी ही एक संस्था है हमारे देश में जो ब्रह्म कुमारी के नाम से चलती है और ब्रह्म कुमारी संस्था में जो अ, जो महिलाएं होती है उन्हीं का प्रवेश होता है, उनको ब्रह्म कुमारी कहा जाता है और जो लड़के होते हैं उनको ब्रह्म कुमार कहा जाता है। और ब्रह्म कुमारियों के बारे में ये कहा जाता है कि अ, अ, कि जो ब्रह्म कुमारियाँ हैं उनको योग साधना वहाँ पर करना है और जो प्रलय आने वाली है, कुछ सालों में प्रलय आ जाएगी और प्रलय के बाद जो अ, जो श्री कृष्ण का अवतार हुए हैं लेखराम जी, वो सारे भक्तों को तार देंगे और वो उनको स्वर्गलोक ले जाएंगे। तो ये सब बातें उसमें होती है और मोटा-मोटा उसमें ये है कि अ, ये सब पाखंड के नाम पर ये सब अ, उसमें व्यभिचार और यौन शोषण ही होता है। ठगी भी होती है, कई लोगों के पैसे उसमें डूबे हैं और भक्ति के बहाने कई लाखों रुपए चंदा अ, लिए जाते हैं लोगों से। तो ऐसे ही आज का टॉपिक है, तो आज हम ब्रह्म कुमारियों के बारे में बात करेंगे। फिर आज़ाद जी आपको कुछ न्यूज़ आर्टिकल्स भी दिखाएंगे कि वाकई में जो ब्रह्म कुमारी है उनके ऊपर कई आरोप लगे हैं और कई लोगों की गिरफ्तारियां भी हुई है। और ये तो कुछ ऐसे केसेस हैं जो सामने आ गए हैं, पर आप ये देखें कई ऐसे केसेस हैं जो सामने ही नहीं आ पाते हैं। इसलिए मेरा आप सभी से निवेदन है कि आप सभी इस ब्रह्म कुमारी या कोई भी ऐसा आपका मत पंथ दिखता है, चाहे वो राधा स्वामी मत हो या ब्रह्म कुमारी मत हो, उससे आप दूर रहें। अच्छी बातें देखिए कोई भी कर सकता है, कोई भी डाकू हो, चोर हो, है ना, कोई भी हो, कोई बुरे से बुरा व्यक्ति भी अच्छी बातें कर सकता है। अच्छी बातें करने से कोई भी इंसान जो है वो अच्छा नहीं हो जाता। अच्छा होने के लिए उसका चरित्रवान होना, उसका चरित्र अच्छा होना बड़ा ज़रूरी है। तो आप किसी के भी अच्छी बातों को सुनकर उसके बहकावे में ना आए। जो ठग होता है वो हमेशा अच्छी ही बातें करता है और वो फिर आपका फ़ायदा उठा लेता है। तो इन सब चीज़ों से बचें और अपने भविष्य को सुरक्षित रखें। तो इसी के साथ साथ ही आज की जो स्ट्रीम है आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दें और जो भी साथी नया है वो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को चालू कर ले। तो आज़ाद जी फिर मैं प्रेजेंटेशन स्टार्ट करता हूँ। काफ़ी टाइम भी आज हो गया है।
हाँ हाँ जरूर जरूर बिल्कुल, चलिए स्टार्ट करते हैं।
ओके
दोस्तों आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते रहें, जिससे आज की स्ट्रीम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके और लोग ये ब्रह्म कुमारियों से बच सकें। जी।
हाँ, तो ब्रह्म कुमारी जो मत है, उसका जो स्टार्टिंग है वो भारत का जब विभाजन नहीं हुआ था, उसी समय से हो गया था। और जो सिंध प्रांत है वहाँ पर जो इसके जो फाउंडर है लेखराज, उनको सज़ा भी हुई थी। तो उसके बाद वो भागकर माउंट आबू आ जाते हैं और माउंट आबू में आकर वो अपना एक नया पंथ चालू करते हैं जिसका नाम रहता है ब्रह्म कुमारी। तो ऐसी कुछ इनकी कहानी है, है ना? तो आज हम जानेंगे कि ब्रह्म कुमारी का उदय कैसे होता है और उसके बाद उसमें क्या-क्या प्रचलित मान्यताएं हैं, थोड़ी हम उस पर भी बातें करेंगे, ठीक है? तो आपको ये चीज़ समझ में आएगी कि देखिए कितनी बेसलेस ये सब बातें हैं और अगर आप तार्किक मन से सोचें तो आपको लगेगा कि भाई कैसे कोई इनके चूरण में आ सकता है। बट बात यह है कि भाई जब लोग भक्ति भाव में होते हैं ना, तो उनको ये सब बातें भी सच ही लगने लगती है। इसलिए भक्ति भाव को छोड़े और अपनी तर्क बुद्धि का ज़रूर ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। तो ये जो मैंने दो किताबों से अच्छा प्रेजेंटेशन बनाया है, उसकी फोटो मैं आपको एंड में दिखा दूंगा। एक किताब का नाम है गुरुडम के पाखंड और दूसरी किताब का नाम है brahma kumari mat khandan। तो दो किताबों से मैंने ऐसा प्रेजेंटेशन बनाया है। इसके इस दोनों किताबों के जो लेखक है वो डॉक्टर श्रीराम आर्य हैं, जो कि एक आर्य समाजी थे। तो उन्होंने आर्य समाज के दृष्टिकोण से इस किताब को लिखा है। बाकी आप इस किताब को अपने विवेक से पढ़ें। तो ये देखिए क्या लिखा है। तो ब्रह्म कुमारी मत पाखंड, गुरुडम के पाखंड, तो उसमें एक चैप्टर ही है ब्रह्म कुमारी का मत पाखंड। तब ये देखिए क्या लिखा है। भारतवर्ष में दादा गुरु लेखराज ने एक ब्रह्म कुमारी नाम का संप्रदाय चला रखा है। यह लेखराज एक सिंधी व्यक्ति है। इसने पहले सिंध में ओम मंडली नाम से एक मंडली बनाई थी, जिसमें अनेक घरों की कुलीन स्त्रियों को बहकाकर साधना के बहाने से एकत्रित किया किया जाता था। तब सिंध में आंदोलन चलने पर सिंध सरकार ने उसे पकड़कर जेल भेज दिया था। पाकिस्तान बनने पर जब सिंध प्रांत पाकिस्तान के अंतर्गत चला गया तो तो लेखराज को जेल से छोड़ दिया गया और उसने यहाँ भारत में राजस्थान के अंदर आबू पर्वत पर एक बंगला किराए पर लेकर अपना वही पुरानी हरकतें प्रारंभ कर दी। अब इसने अपनी सुंदर मंडली का नाम ब्रह्म कुमारी रखा है। इसमें सुंदर सुंदर नव युवतियों को वह भर्ती करता है। कई वर्षों तक उनको अपने पास रखता है, उन्हें कुछ मेस्मेरिज्म सिखाता है और प्रचार के हथकंडे सिखाकर प्राचारिका बनाकर देश के विभिन्न भागों में यत्र तत्र भेजता है। ये ब्रह्म कुमारियां दैनिक सत्संग लगाती है, जहां लेखराज के उपदेश सुनाए जाते हैं। लेखराज को साक्षात परमात्मा यथा कृष्ण का अवतार बताया जाता है। उसकी रखैल पत्नी को आदि देवी सरस्वती जगत की माता बताया जाता है। तो लेखराज जो है खुद को भगवान बताते हैं और वो कृष्ण के अवतार हैं, ऐसा बताया जाता है। और उनकी जो पत्नी है उनको आदि देवी सरस्वती जगत की माता को बताया जाता है। और ऐसी ये मान्यता ब्रह्म कुमारियों में है कि जो लेखराज है वो साक्षात कृष्ण का अवतार है और ये जो कलयुग चल रहा है इसका जो अंत है बहुत ही जल्दी हो जाएगा, आने वाले लगभग चार पाँच सालों में हो जाएगा। और उसके बाद जब कलयुग कलयुग खत्म हो जाएगा, प्रलय आ जाएगी, तो जितने भी जो भक्त लोग हैं जो लेखराज की शरण में है और जो कि जो कि एक अवतार है कृष्ण का, तो जितने भी जितने भी लोग जो लेखराज की शरण में है, ब्रह्म कुमारी बन चुके हैं, वही लोग जो है स्वर्गलोक को स्वर्गलोक की ओर जा पाएँगे। तो ऐसी एक मान्यता इनके बीच में है। जो भक्त बन जाता है वह स्त्री ब्रह्म कुमारी तथा मर्द ब्रह्म कुमार कहे जाते हैं। तो जो लड़कियाँ भक्त बन जाती है उनको ब्रह्म कुमारी और जो लड़के भक्त बन जाते हैं उनको ब्रह्म कुमार कहा जाता है। इनके सत्संग सायंकाल रात्रि को सात बजे से लेकर नौ बजे तक चलते हैं। प्रातः पाँच या छः से एक पाँच या छः से एक घंटे तक चलते हैं, यानी सुबह पाँच बजे से लेकर छः बजे तक एक घंटे तक इनका जो है भजन कीर्तन चलता है। ये ब्रह्म कुमारियाँ सफ़ेद वस्त्र पहनकर नेत्रों में सुरमा लगाकर उन सत्संगों का संचालन करती है। उनमें से एक ब्रह्म कुमारी ग्रामोफोन पर रिकॉर्ड बजाती है, दूसरी एक तख्त पर बैठकर कालीन बिछाकर बैठ जाती है। तो ये ग्रामोफोन की बात हो रही है, मतलब ये जो किताब जब लिखी गई थी तब ग्रामोफोन का जो प्रचलन था, बहुत प्रचलन था भारत में। आज की रेट में तो डिजिटल ज़माना हो गया है तो लाउड स्पीकर्स वगैरह का यूज़ हो जाता है। उसके सर के ऊपर पीछे दीवार पर एक बड़ा सा चित्र टंगा होता है जिसमें ब्रह्मा, विष्णु, महादेव के चित्र बने होते हैं। ब्रह्मा के स्थान पर लेखराज का चित्र बना होता है, विष्णु बीच में होते हैं, उसके बाईं ओर लेखराज ब्रह्मा के स्थान पर तथा दाईं ओर शिवजी का शिवजी का चित्र होता है। यानी जो ब्रह्मा विष्णु महेश ये जो चित्र होता है तो ब्रह्मा को हटा दिया गया है और उसकी जगह पर लेखराज को चेप दिया गया है। ठीक है। विष्णु के सर से ऊपर एक गोलाकार में लेखराज का हल्का सा चित्र सर का होता है, जिसका सभी चेले या साधक जो ब्रह्म कुमारी के सामने उसकी ओर मुंह किए बैठे होते हैं, ध्यान करते हैं और इसे ही वे लोग योगा योगाभ्यास करना बताते हैं। लेखराज के दर्शन करने को परमात्मा का दर्शन मानते हैं, क्योंकि लेखराज स्वयं को परमात्मा कहता है। सुंदर औरतें जो उसकी चेली बन जाती हैं, वे चेलियां लेखराज से मिलने जब जाती है तो लेखराज उनको भुजाओं में भरकर सीने से लगाकर उनका प्रगाढ़ आलिंगन करता है तथा उनके कपोल व होठों को चूम लेता है। बताएं, इतना होने पर भी नए भक्त
अरे वाह वाह, क्या क्या चमत्कार चल रहे हैं वाह भाई।
तो यही तो चमत्कार है। <laughs> ऐसे ही तो कृष्ण ने अपनी गोपियों का अ, तार किया था, भवसागर से उनको पार लगाया था और गोलोक भेजा था।
हाँ, गोपियों का सही बात है।
है ना? इतना होने पर ही नए भक्त अपना कल्याण मानते हैं, अन्यथा नहीं। तो भाई ऐसा होकर लेखराज अपने शिष्यों के साथ ऐसा करते हैं तभी उनका कल्याण होता है।
इस मत की प्रायः 2000 प्राचीर प्रचारिकाएं भारत के विभिन्न नगरों में बैठी ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विद्यालय नाम से अपनी संस्थाएं चला रही है। ये गृहस्थ लोगों के घरों में जाती है, वहां सत्संग लगाती है और उनको तथा पड़ोस के लोगों व स्त्रियों को अपने प्रभाव में लाने का यत्न करती है। ये उनको सुंदर उपदेश सुनाती है कि संसार नाशवान है, अतः सभी को मुक्ति प्राप्त करने का यत्न करना चाहिए। गीता में भगवान ने वायदा किया था कि मैं युग युग में अवतार लेता हूँ और अब भगवान अवतार लेकर आ गए हैं। ये दादा लेखराज के रूप में विराजमान है। <laughs> तो ब्रह्मा कुमारी ये बताती है कि भाई कि जो भगवान है वो हर युग में अवतार लेकर आते हैं, जो कृष्ण भगवान है, और जो कृष्ण भगवान का जो अवतार अभी भारत में अवतरित हुआ है वो दादा लेखराज के रूप में विराजमान है। अब कलयुग का अंत होने वाला है, शीघ्र ही महाप्रलय आ जाएगी। उसी के लिए परमाणु बम बन गए हैं। पचास साल का संधि काल होता है, उनमें से 26 साल बीत चुके हैं, केवल 24 साल शेष है। तो ये सब पुरानी बातें हैं। <laughs> ये सब जब लिखा जा रहा था, ये सब जब बताया जा रहा था, तब 50 साल का संधि काल था, उसमें से 26 साल बीत गए थे। नाइनटीन सेवेंटीज, नाइनटीन एटीज़ की ये बात है। तो अभी आप देखिए, हम उस समय से भी हम काफी आगे आ चुके हैं, मटर ना कहीं परमाणु बम फटे ना प्रलय आई। ठीक है, तो ये सब झूठ बताते हैं। और अभी भी आप पूछेंगे ना तो ये कहेंगे कि बस प्रलय आने ही वाली है, प्रलय आने वाले 5 साल में आ जाएगी, कभी 10 साल में आ जाएगी। ये बस यही आज भी ये चिपकाते रहते हैं। जो भगवान लेखराज की शरण में आ जावेंगे, केवल उनकी ही मुक्ति हो सकेगी, शेष सब नष्ट हो जाएंगे। भगवान अपने भक्तों को लेकर स्वर्ग चले जाएंगे। पृथ्वी के विनाश के बाद पुनः जगत की रचना होगी और भगवान अपने भक्तों को ही केवल उसमें जन्म देंगे। तो ये चूर्ण चटाया जाता है सबको कि भाई अभी जो धरती है वो खत्म होने वाली है, महाप्रलय आने वाली है, तो आप एक काम करो, आप हमारा ये जो मत है ब्रह्म कुमारी मत, इस पे आप आ जाओ, क्योंकि जो दादा लेखराज है वो साक्षात विष्णु का अवतार है। तो अगर आप हमारे मत में आ जाओगे तो जो महाप्रलय के बाद जब सृष्टि की रचना होगी तो आपको उसमें पहला जन्म मिलेगा और सिर्फ भक्तों को ही जन्म उसमें मिल सकता है। ठीक है, उस सृष्टि में 3 युग होंगे, ताम्र युग, चांदी युग और स्वर्ण युग। जो लोग भगवान को स्वर्ण भेंट करेंगे उनका जन्म स्वर्ण के आनंदमय युग में होगा। अब ये देख लो भैया, अब दान दक्षिणा की बात यहाँ से चालू हो गई है ना। तो जो लोग भगवान को सोना दान करेंगे उनका जन्म स्वर्ण के आनंदमय युग में होगा। जो लोग चांदी भेंट करेंगे उनका जन्म मध्यम युग चांदी युग में होगा। और जो लोग ताम्र के सिक्के भेंट करेंगे उनका जन्म सबसे कम आनंद वाले ताम्र युग में होगा।
तो ये फीस है अलग अलग युग में जाने के लिए। सोना भेंट करेंगे तो स्वर्ण युग मिलेगा, चांदी भेंट करेंगे तो चांदी का युग मिलेगा, थोड़ा सा मीडियम वाला, और ताम्र के सिक्के भी आप भेंट करेंगे तो आपको थर्ड क्लास है ना, इकोनॉमी क्लास का आपको जोन मिलेगा। तो खैर उस समय तो सोना चांदी ताम्र तो काफ़ी मतलब यही एक प्रचलन में हुआ करता था। आज की डेट में सोना चांदी और सिक्के दे पाना हर किसी के बस की बात नहीं है। तो आजकल ये गूगल पे, पेटीएम, यूपीआई से भी ये काम चला लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बदलते समय के साथ खुद को भी मॉडर्नाइज होना पड़ता है, भगवान भी हमारे यहाँ मॉडर्नाइज हो जाते हैं। इस प्रकार चेले चेलियों को सुंदर स्वप्न स्वप्न सुख के सुंदर स्वप्न सुख के दिखाकर ये ब्रह्म कुमारियां मूर्ख बनाकर सोना चांदी ठगती हैं और अपने खर्च चलाती हैं। अनेक स्थानों से इनके दुष्चरित्र में जीवन की घटनाएं भी समाचार पत्रों में छपी है। यह वास्तव में सुंदर यह वास्तव में सुंदरी नवयुवतियों द्वारा संपन्न युवकों को फंसाकर दुराचार फैलाने का एक मार्ग है। धर्म के नाम पर इस देश में जितना भी पाखंड फैल जाए उतना ही थोड़ा है। सही बात। इस मत के प्रवर्तक दादा लेखराज भगवान के रूप में उपदेश करता है। प्रिय वत्सो, इस मनुष्य सृष्टि रूपी रचना के आदि मध्य और अंत के गुह ज्ञान मुझ रचयिता के सिवाय अन्य कोई भी नहीं दे सकता। दिव्य दृष्टि द्वारा और लोक परलोक के रहस्य का साक्षात्कार भी कोई नहीं करा सकता। अतः अब तक व्यक्त ब्रह्मा द्वारा मैं स्वयं ही जो सत्य ज्ञान, सद्बुद्धि और सद्विवेक दे रहा हूं, वह सम्मुख आकर प्राप्त करो। कल्याणकारी होने से मेरा नाम शिव है। मुझ निराकार अर्थात अशरीर परमात्मा का अव्यक्त प्रकाशमय रूप ज्योतिर्लिंगम है। मेरे इस अव्यक्त रूप की प्रतिमा शिवलिंग से पूजी जाती है। मैं सूक्ष्म देवताओं ब्रह्मा, विष्णु तथा शंकर का भी रचयिता हूँ, इसलिए मैं त्रिमूर्ति भी कहलाता हूँ। लाडलो बच्चों, ना तो मैं जगत में व्याप्त हूँ और ना ही यह जगत मुझ में व्याप्त है। हे मेरे भोले बच्चों, मैं नाम रूप से न्यारा नहीं हूँ। तो आप ये देखें भाई, ये जो है ब्रह्मा भी है, विष्णु का ये अवतार भी है और ये ज्योतिर्लिंग भी है, है ना। शिवलिंग, शिवलिंग की पूजा जो लोग करते हैं, तो आप शिवलिंग की पूजा नहीं कर रहे हो, आप ले, दादा लेखराज की आप पूजा कर रहे हो। तो इसने काफी लंबी लंबी फेंक दी। अब इसको ये पता नहीं है कि जिस विष्णु को ये खुद का अवतार बता रहे हैं, शिवजी तो खुद मोहिनी को देखकर तो उनका वीर्यपात हो गया था और उसी से सोने चांदी और तांबे की खानी बनी थी, है ना। तो ये तो उनको पता ही नहीं है कि भाई आप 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 जो काम कर रहे हैं, शिवजी आपके साथ वो काम पहले ही कर चुके हैं, आपको ये पता नहीं है, शायद उनको पता नहीं रहा होगा उस समय तक। <laughs> ठीक है। <clears throat> मैं तुम्हारा अविनाशी एवं पारलौकिक पिता, जो इस जगत के सूर्य, चंद्र और तारागण आदि को के भी पार निर्वाण धाम ब्रह्मलोक में निवास करता हूँ, उसी पर लोक अथवा निर्वाण धाम ही से तुम भी इस सृष्टि पर आए थे।
मैं तुम सभी के जन्मों और कर्मों की कहानी को जानता हूँ। तुम न अपने आवागमन के चक्कर से और न ही मेरे दिव्य जन्म से परिचित हो। हे वत्सो, मेरा जन्म मनुष्यों के जन्म के सदृश साधारण नहीं, अपितु इनसे न्यारा दिव्य और अलौकिक है। मैं गीता का निराकार भगवान शिव सारे कल्प पांच हजार वर्ष में केवल एक बार ही परलोक परम धाम से आकर एक निश्चित वृद्ध मनुष्य के तन में प्रवेश करता हूँ। तो ये बता रहे हैं कि भाई जो भगवान है वो परम धाम यानी परलोक से एक बुढ़े के शरीर में क्या प्रवेश किए हैं, वो बुढ़ा मैं हूँ यानी लेखराज। तो ये बता रहे अपने शिष्यों को। मेरे प्रवेश करने पर इसी मनुष्य को व्यक्त ब्रह्म कहते हैं। गीता में वर्णित सहज ज्ञान और सहज योग सिखाने के लिए मैं जो दिव्य जन्म लेता हूँ वह यही है। अब गीता युग की पुनरावृत्ति हो रही है और पृथ्वी अत्यंत विकराल महाविनाश से मुक्त होने वाली है। इसलिए वत्सो, हित भावना से मैं तुम्हें सावधान करता हूँ कि अभी भी समय है कि तुम पवित्र योगी बनो और भारत माता की शक्तियों ब्रह्म कुमारियों से मेरा वह ज्ञान प्राप्त करो जो मैं अब ब्रह्मा के मुख से ब्रह्मा के मुख कमल से दे रहा हूँ। हे वत्सो, यह तुम सबका अंतिम जन्म है। अतः इस बचे हुए थोड़े समय में यदि तुम पवित्र बन मुझे एक परमात्मा को श्वासोश्वासों निरंतर याद करोगे तो निश्चय ही मैं तुमको पापों से मुक्त कर विश्व शांति एवं नई निर्विकारी सतयुगी दैवी दुनिया के नवनिर्माण मंगल कार्य में सौभाग्यशाली निमित्त बना यह सर्वश्रेष्ठ जीवन मुक्त देव पद प्राप्त कराऊंगा। तो इन्होंने लालच भी दे दिया कि भाई मेरे शरण में आ जाओ और जो जब पृथ्वी जब प्रलय काल के बाद जब नई सृष्टि बनाने का मौका मिलेगा तो मैं तुमको वहां पर देव पद प्राप्त कराऊंगा। उपरोक्त उपदेशों का भाव स्पष्ट है कि अब प्रलय होने वाली है, अतः दादा लेखराज जो साक्षात ब्रह्मा जी हैं उनकी शरण में चले जाना चाहिए। उनका ही हर समय ध्यान रखना चाहिए। वे प्रलय होने पर सारे भक्तों को मुक्त कर देंगे। इस मत में मुक्ति का समय अर्थात प्रलय काल 2500 साल का होता है, यानी 2500 इयर्स। उसके बाद पुनः सृष्टि पर सतयुग आवेगा और पुनः प्राणी सृष्टि की आवेगी और भक्तों को लेखराज जी पुनः जन्म दे देंगे। इस मत में यह माना जाता है कि प्रत्येक 5000 साल तक प्राणी जगत की सृष्टि पृथ्वी पृथ्वी पर रहती है, अर्थात वर्तमान मानव सृष्टि का काल केवल 5000 साल पुराना है। पृथ्वी पृथ्वी को ये अनादि मानते हैं। तो ब्रह्म कुमारी मत में ये माना जाता है कि जो मानव सृष्टि का जो काल है केवल 5000 साल पुराना है, ये ब्रह्म कुमारी मत में माना जाता है।
सृष्टि व प्रलय का क्रम हर पांच हजार साल के बाद आता जाता रहता है। ब्रह्मा, विष्णु, महादेव की त्रिमूर्ति को ये लोग एक ज्योतिर्लिंगम शिव के रूप में मानते हैं और शिवलिंग के आकार की गोल कुछ लंबी सी मूर्ति के आकार में लेखराज की सर की आकृति का ध्यान करके सहज योग बताते हैं। यानी वो शिवलिंग ऐसा रहेगा, उसमें लेखराज का फोटो बना रहेगा और उस पर ध्यान लगाना है और उसी को ये लोग योग बताते हैं। इनके सत्संगों में प्रातःकाल इसी की शिक्षा दी जाती है। इस मत की प्रचारिकाएं सब शिक्षित, मोहक, गौर वर्ण की नवयुवतियां ही रहती हैं। यही इस मत की विशेषता है, ताकि लोग शीघ्र प्रभावित व आकर्षित हो सके। इसी प्रकार का प्रलय व नरक का भय दिखाकर चेले मुंडने वाले कई व्यक्ति जो परमात्मापन के दावेदार थे, मरकर स्वयं दुनिया से मिट गए, परंतु न तो प्रलय आई और न उनके चेलों का विनाश या मोक्ष हुआ। पता नहीं इन ढोंगी अवतार या परमात्मा बनने वालों को जनता के सामने आने में और झूठा प्रचार करने में शर्म भी क्यों नहीं आती है। <laughs> तो लेखराज जी आज हमारे बीच में नहीं है और लेखराज जी चले गए और उनके साथ जो परलोक में साथ रह जाने का जो वादा था वो भी जा चुका है। लेखराज जी यदि खुजा लेखराज यदि खुदा था तो हैदराबाद सिंध की जेलों में चक्की क्यों पीसता रहा? उसका परमात्मापन तब कहाँ उड़ गया था? वह पैदा हुआ था, माता की कोख से बच्चा रहा, जवान हुआ, बूढ़ा हुआ, अब आगे मरने की तैयारी है। जब लेखराज यह कहता है कि ब्रह्मा ने मेरे इस वृद्ध शरीर में प्रवेश किया है, तो क्या इसका यह तात्पर्य नहीं है कि उसका बच्चापन व जवानी से कोई संबंध नहीं रहा था? क्या यह सर्वथा झूठ नहीं है? क्या लेखराज की आत्मा उसके वर्तमान शरीर वर्तमान शरीर में पूर्ण से विद्यमान नहीं थी? क्या लेखराज यह कहना चाहता है कि जो लेखराज बचपन व जवानी में इस शरीर में था वह मर गया और उसके मृतक शरीर शव में उसकी वर्तमान आत्मा घुस बैठी है? <laughs> तो यहाँ पर लेखक ये कह रहे हैं कि भाई अभी आप ये कह रहे हो कि आपके अंदर ब्रह्मा की आत्मा आ गई है, तो भाई जब आप बचपन में और जब जवानी में जब आप थे, तो क्या आपकी बॉडी से आत्मा निकल गई और उसकी जगह पर ब्रह्मा की आत्मा आ गई? तो क्या अभी आप मरे हुए हो या जिंदा हो, ये बता दो। यदि ऐसा है तो पहले लेखराज की मृत्यु प्रमाणित करनी पड़ेगी। जब तक ऐसा नहीं होता उसकी वर्तमान वृद्ध शरीर में घुस बैठने की बात का कोई मूल्य नहीं है। एक प्रश्न यह भी है कि वह एक बूढ़े के कमजोर बदसूरत झुर्री पड़े शरीर में क्यों घुसा है? किसी जवान खूबसूरत शरीर में क्यों नहीं घुस बैठा जो ज्यादा समय तक जीवित रहता और गुरुडम के मजे चेलियों के साथ उठाता? वास्तव में यह सारा लेखराज का पाखंड है। सृष्टि की आयु लगभग दो अरब वर्षों की है।
इस बीच में कभी भी समस्त प्राणी जगत का प्रलय विनाश नहीं हुआ है। प्राणी जगत का विनाश सृष्टि की आयु समाप्त होने के तीन चतुर्युगी पूर्व होता है, जबकि पृथ्वी के प्राणियों को जीवित रखने की शक्ति का ह्रास हो जाता है। इसमें अभी लगभग दो अरब चौंतीस करोड़ वर्ष का समय शेष है। वर्तमान प्राणी जगत की उत्पत्ति का क्रम केवल पांच हजार साल से मानना मूर्खता की बात है। ये सांप्रदायिक लोग ऐसे ही बेतुके गप्पे हाँकते हुए अपने अंधविश्वासी चेलों को बहकाते व लूटते खाते रहते हैं। इनके जाल से जनता को सचेत करते रहना चाहिए। दादा लेखराज अब मर चुका है। ठीक है, तो ये बात थी आप कि ब्रह्म कुमारी मत जो है उसमें क्या-क्या ट्रेडिशंस चलते हैं। अब हम अगले पार्ट में ये जाएंगे कि ब्रह्म कुमारी मत के किताबों में क्या लिखा हुआ है। तो उसमें से मैंने कुछ चीजें जोड़ी है जो कि सुन के आपको बड़ा मजा आएगा। अब ये देखिए, ब्रह्म कुमारी श्री कृष्ण ही श्री नारायण थे और वे द्राप और वे द्वापर में नहीं हुए बल्कि पावन सृष्टि अर्थात सतयुग में हुए हैं। यह आया है साप्ताहिक सत्संग पेज नंबर 141। तो क्या लिखते हैं ब्रह्म कुमारी जी, ये कहती हैं कि श्री कृष्ण ही श्री नारायण थे और वे द्वापर में उनका जन्म नहीं हुआ बल्कि सतयुग में उनका जन्म हुआ है। ठीक है, समीक्षात्मक उत्तर, श्री कृष्ण जी युधिष्ठिर के समकालीन महाभारत काल में काल में पैदा हुए थे। युधिष्ठिर का संवत भी चला आ रहा है जो अब पांच हजार वर्ष के लगभग के है। कलयुग का प्रारंभ भारतीय ज्योतिर्विदों के आधार पर महाभारत के पश्चात हुआ था, तो श्री कृष्ण का काल सतयुग में बताना तुम्हारी मूर्खता है। ब्रह्म कुमारी श्री कृष्ण श्री राम से भी पहले हुए थे, परंतु आज लोगों को यह वास्तविक ज्ञान नहीं है। साप्ताहिक सत्संग पेज नंबर 145। तो अब देखिए, अब ब्रह्म कुमारी मत में इस तरीके से चीजों को तोड़ मरोड़ के बताया जाता है। मतलब ये टुन्नियों का भी एक लेवल टू टुन्नी, मतलब एक लेवल ऊपर का टुन्नी, टुन्नीज्म है ये। और जी आजाद जी,
और ये आपस की लड़ाई है न्यूटन जी दरअसल। सोचिए, मतलब ये हम लोग हम लोग एक्सपोज नहीं कर रहे, ये एक्सपोज <laughs> आर्य समाज कर रहा है, जो कि इन्हीं के धर्म का एक संगठन है या जी ये पंथ कह लीजिए।
हाँ हाँ, ये आपस की लड़ाई है। बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो इसमें बड़े मजे की बात है, ये कहते हैं कि भाई इनका जो धर्म है वो इतना जबरदस्त है कि भाई इसको ये सबसे पुराना धर्म है और लोग इसको मानते हुए चले हैं। वैदिक धर्म का जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो तो सृष्टि के साथ ही हुआ है। तो आप ये देखिए, एक ऐसा धर्म है कि कोई भी मत पंथ संप्रदाय आकर अपनी चीजों को उसमें जोड़ देता है और धार्मिक लोग उसका विरोध भी नहीं करते। अभी यहाँ पर मान लीजिए कोई इस्लामिक धर्म से है और वो ये कह दे कि मोहम्मद जो है वो पैगंबर नहीं है, उसके पहले भी कोई दूसरा पैगंबर है या उसके बाद भी कोई तीसरा पैगंबर हुआ, या मोहम्मद तो पैगंबर ही नहीं था। तो सारे इस्लाम वाले तो उसका बहिष्कार कर देंगे। पर ये हमारा सनातन धर्म ही कुछ ऐसा है कि जिसमें आप श्री कृष्ण को कभी शिव के ऊपर बैठा दो, कभी ब्रह्मा के ऊपर बैठा दो, कभी श्री कृष्ण को बोल दो कि भैया तुम तो तुम ही से जगत की उत्पत्ति हुई है, कभी ब्रह्मा को बोल दो तुमसे जगत की उत्पत्ति हुई, कहीं भी कुछ भी चिपका दो। सनातन धर्म में सब कुछ मान्य है। न इनकी कोई न इनकी कोई एक स्टेबल आइडियोलॉजी है, न इनके कोई स्टेबल ग्रंथ है, कोई भी कुछ भी कहीं से भी चिपका के अपना एक नया संप्रदाय बना लेता है। और मजे की बात यह है कि दूसरे संप्रदाय वाले भी इनका आ, कोई विरोध नहीं करते हैं। तो ये तो हाल है, ठीक है। तो ब्रह्म कुमारी जी यहाँ पर कहते हैं कि श्री कृष्ण श्री राम से भी पहले हुए थे, परंतु आज लोगों को यह वास्तविक ज्ञान नहीं है। समीक्षात्मक उत्तर, यह तुम्हारी बात जो महामूर्खता पूर्ण स्वयं सिद्ध है, क्योंकि गीता में जिसे तुम श्री कृष्ण की रचना मानती हो, अध्याय 10 के श्लोक नंबर 31 में स्वयं श्री कृष्ण जी ने कहा है, पवनः पवता पवताभिस्मि रामः शस्त्र भृताम हम, अर्थात मैं पवित्र करने वाले में वायु हूँ और शस्त्रधारियों में राम हूँ। इस प्रकार श्री कृष्ण ने राम को उदाहरण देकर राम को अपने से पूर्व का घोषित किया है। दृष्टांत सदैव अपने से पूर्व हुई अथवा वर्तमान बात का ही दिया जाता है। इससे स्पष्ट है कि तुम्हारे संप्रदाय का आदि प्रवर्तक लेखराज पूरा शेख चिल्ली था, जिसने गीता भी नहीं पढ़ी थी। अब ये देखें, ब्रह्म कुमारी दादा लेखराज ने कहा है कि हे वत्स, तुम मुझ परमात्मा को याद करो, सारा समय मेरी सारा समय मेरी स्मृति में लगाओ। समीक्षात्मक उत्तर, सभी झूठे आदमी मूर्खों को अपने जाल में फांस कर अपना संप्रदाय चलाने के लिए ऐसे ही कहते आए हैं, और तुम जैसे तुम जैसी कम समझ वाली औरतें उनके फंदों में फंसकर अपना तन और मन उन्हें अर्पण सदा ही करके मूर्ख बनती रही हैं। हम जानना चाहते हैं कि वह लेखराज मर क्यों गया? वह तो परमात्मा बनता था, क्या परमात्मा भी मर जाया करता है? सही बात है। ब्रह्म कुमारी, शिव शक्तियों व गोपियों का भी भगवान के साथ गायन है। साप्ताहिक सत्संग पेज नंबर 190। समीक्षात्मक उत्तर, यदि ब्रह्म कुमारी या गोपियां हैं तो भगवान के अनुसार वे साक्षात व्यभिचारिणी, जंगली एवं महादृष्टा होनी चाहिए और उनका अपने फर्जी परमात्मा लेखराज में व्यभिचार भाव होना चाहिए। देखो भागवत पुराण स्कंद नंबर 10 अध्याय नंबर 29 श्लोक नंबर 11 में लिखा है, गोपियों के परमात्मा कृष्ण में व्यभिचार भाव रखता था तथा भागवत पुराण स्कंद नंबर 10 अध्याय नंबर 47 श्लोक नंबर 60 में लिखा है, वे गोपियां जंगली, व्यभिचारिणी एवं धूर्त थी। तब आप सभी ब्रह्म कुमारियों के गोपियों बनने से आपकी कलाई स्वयं खुल गई, कदाचित इसलिए आप लोग लेखराज के साथ भुजा भर आलिंगन करती थी। बताओ, तो <laughs> इसी के साथ साथियों आज की जो मेरी प्रेजेंटेशन है वो खत्म होती है। छोटी सी प्रेजेंटेशन थी आज की। तो इसके जो
जबरदस्त, जबरदस्त न्यूटन जी।
हाँ, तो इसके जो मैंने दो किताबों से आज का रेफरेंस लिया था। तो पहली किताब का नाम है गुरुडम के पाखंड, इसके लेखक डॉक्टर श्री राम आर्य है और दूसरी किताब है brahma kumari mat khandan, इसके भी जो राइटर वो है डॉक्टर श्री राम आर्य। तो इसी के साथ साथियों आज की जो मेरी प्रेजेंटेशन है वो खत्म होती है। जी आज़ाद जी।
जी जी। तो चलिए अब मैं आपको कुछ आर्टिकल्स दिखाता हूँ कि कैसे देखिए ब्रह्म कुमारी में, हाँ, जिनका विश्वास है भाई ब्रह्म कुमारी के बारे में थोड़ा और जान लो।
हाँ, हाँ, वो दिखा दीजिए।
ये देखिए द प्रिंट का ये न्यूज आर्टिकल है और ये तेरह नवंबर 2023 का है, मतलब ज़्यादा पुराना नहीं है, एक साल डेढ़ साल पुराना ही है। देखिए, आध्यात्मिक समूह के सदस्यों पर धोखाधड़ी का आरोप लगाने वाली ब्रह्म कुमारी बहनों की आत्महत्या मामले में तीन गिरफ्तारियां। अब देख लीजिए भाई साहब, शिखा बत्तीस और एकता अड़तीस ने आरोप लगाया कि चार लोगों ने आगरा ब्रह्म कुमारी आश्रम के सदस्यों द्वारा दान किए गए 25 लाख रुपए का गबन किया। अपने सुसाइड नोट में उन्होंने आश्रम के सदस्यों पर यौन शोषण का भी आरोप लगाया। भाई तो <clears throat> दो महिलाएं हैं, उन्होंने जो सुसाइड की थी, एक शिखा बत्तीस साल उम्र और एकता अड़तीस साल उम्र, इन्होंने सुसाइड नोट छोड़ा था जिसमें ये बताया था कि उनके ऊपर यौन शोषण हुआ है। तो अब देखिएगा कि भाई ब्रह्म कुमारी तो बहुत सारी हैं ब्रह्म कुमारियाँ, और ब्रह्म कुमारियों के पीछे क्या चल रहा है ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर पढ़ते हैं, आगरा में पुलिस ने ब्रह्म कुमारी की दो सदस्यों की आत्महत्या के मामले में तीन गिरफ्तारियां की हैं, जिन्होंने माउंट आबू स्थित आध्यात्मिक समूह के नाम पर चार लोगों पर वित्तीय धोखाधड़ी का आरोप लगाया है। दो महिलाएं शिखा बत्तीस साल और एकता अड़तीस साल बहनें थीं। आगरा जिले के जगनेर शहर में प्रजा प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी आश्रम में रहती थी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को संबोधित और द प्रिंट के पास मौजूद तीन पन्नों के नोट में महिलाओं ने आरोपी की पहचान नीरज सिंघल के रूप में की है, जिसके बारे में कहा जाता है कि वह माउंट आबू में एक निजी कंपनी में काम करता था। उसके पिता ताराचंद जयपुर निवासी गुड्डन है और एक महिला की पहचान पूनम के रूप में हुई है, जो ब्रह्म कुमारी के ग्वालियर आश्रम में रहती है। महिलाओं ने आरोप लगाया कि आरोपियों ने आगरा आश्रम के सदस्यों पर दान किए गए 25 लाख रुपए का गबन किया, जिसमें परिसर में संबंधित निर्माण कार्य के लिए उनके द्वारा दिए गए सात लाख रुपए भी शामिल थे। उन्होंने कहा है कि जब जबकि आरोपी ने दावा किया है कि पैसे का इस्तेमाल अपने बताए गए उद्देश्य के लिए किया गया था, वास्तव में इसका इस्तेमाल फ्लैट खरीदने के लिए किया गया था। उन्होंने यह भी दावा किया कि आरोपियों ने आश्रम की महिलाओं का यौन शोषण किया था और उन्होंने आश्रम में कई आत्महत्याओं की खबर दबा दी थी। अब देखिए भाई, आश्रम में आत्महत्याओं की कई खबरें दबा दी गई थी। बहनों की सुसाइड नोट में मांग की गई है कि महिलाओं के पैसे लौटाए जाएं और आरोपी को बलात्कार के आरोपी स्वयंभू भगवान आसाराम बापू की तरह आजीवन कारावास की सजा दी जाए। तो देख रहे हो न्यूटन जी, मतलब कहानी ये आश्रमों की एक जैसी है, चाहे आसाराम बापू हो चाहे ये ब्रह्म कुमारीज हो, ये हाल है भाई इनका। आगरा पुलिस ने कहा है कि उन्होंने गुड्डन गुड्डन ताराचंद्र गुड्डन और गुड्डन ताराचंद और पूनम को गिरफ्तार कर लिया, जबकि एक टीम मुख्य आरोपी नीरज को पकड़ने के लिए निकली है।
हाँ, सब जगह वही हाल है।
प्रजापत प्रजापिता ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय शांतिवन आबू रोड के सूचना जनसंपर्क के निदेशक बी के करुणा ने कहा है, संस्थान आत्महत्या के लिए जिम्मेदार परिस्थितियों से स्तब्ध स्तब्ध। उन्होंने कहा है कि उन्हें इस मामले में कोई पूर्व सूचना नहीं थी। तो देखिए कैसे, हालांकि ये तो सभी का होते ही है, जब पकड़े जाते हैं तो फिर कहते हैं हमें कुछ पता ही नहीं था। ये दरअसल एक सच्चाई आपको दिखाई कि किस तरीके से महिलाओं ने आत्महत्या की, उन्होंने सुसाइड नोट छोड़ा जिसमें उन्होंने बताया कि पैसे की हेराफेरी और यौन शोषण उनका हुआ था। अब देखिए आगे नेक्स्ट मैं आपको दिखाता हूँ। अच्छा, अब ये आर्टिकल न्यूटन जी आपको दिख रहा होगा पत्रिका का, ये भी 2019 का, ये भी 2019 का है।
हाँ, हाँ, दिख रहा है।
ब्रह्म कुमारी रेप केस, गिरफ्त में आया आश्रम संचालन में ब्रह्म कुमारी आश्रम को लेकर किया गया बड़ा खुलासा, जो बोला सुनकर रह जाएंगे हैरान। अब देखिएगा, ये है ब्रह्म कुमारी आश्रम के संचालक पर युवती ने लगाया था रेप का आरोप, पुलिस ने आरोपी संचालक से पूछताछ की, हुआ बड़ा खुलासा। तो ये जिस आप देख सकते हैं सिकंदरा क्षेत्र के रुनकता स्थित ब्रह्म कुमारी आश्रम में युवतियों के साथ दुष्कर्म आरोप में आश्रम संचालक को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। पुलिस से पूछताछ के दौरान आरोपी आश्रम संचालक भगवान सिंह ने अपना गुनाह कबूल करते हुए बड़ा खुलासा किया है। क्या बोला आश्रम संचालक, ये वीडियो भी देख सकते हैं, लेकिन पर हम यहाँ पर वीडियो नहीं चलाएंगे, मैं आपको यहाँ से ये दिखाता हूँ। हम्म, तो देखिए यहाँ पर है कि ये है मामला। अलीगढ़ की रहने वाली 25 वर्षीय युवती ने ब्रह्म कुमारी आश्रम संचालक भगवान सिंह पर गंभीर आरोप लगाते हुए थाना सिकंदरा में शिकायत की थी। शिकायत के बाद हरकत में आई पुलिस ने आरोपी भगवान सिंह को गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद आरोपी से पूछा पूछताछ की गई तो बड़ा खुलासा हुआ। युवती ने आरोप लगाया था कि वह कई सालों से यह घिनौनी करतूत कर रहा है। तेईस जून को उसके साथ दुष्कर्म का प्रयास किया। वह भागकर रुनकता पुलिस चौकी पहुंच गई। पुलिस ने कार्रवाई का आश्वासन दिया तो आश्रम लौट गई। दो दिन में कार्रवाई होने पर वह मंगलवार को फिर से आश्रम से बाहर निकली और आसपास के लोगों को भगवान सिंह की करतूत के बारे में बताया। इसके बाद पुलिस के पास पहुंची। क्या बोला भगवान सिंह, जरा देखते हैं। पुलिस की गिरफ्त में आए भगवान सिंह ने अपना गुनाह कबूल किया। इसके बाद मीडिया से बात करते हुए उसने कहा कि उसने एक युवती के साथ दुष्कर्म किया है। इसके बाद वह बार बार यही करता रहा, कहता रहा कि गलती हो गई है, पता नहीं था, रिपोर्ट दर्ज करा देगी। वहीं आश्रम में रहने वाली युवतियों ने बताया कि उन्हें बंधक बनाकर रखा जाता था, कहीं भी जाने की इजाज़त नहीं थी। देखिए न्यूटन जी, ये दरअसल हर आश्रम की कहानी यही है। तो जो आश्रम सीरीज देखी होगी, वेब सीरीज जिन्होंने, वो बिल्कुल रियलिटी समझ लीजिए, यही हाल होता है। दरअसल देखिएगा कि किस तरीके से उसने ये कबूल किया कि हाँ, उसने एक युवती के साथ दुष्कर्म किया था और बाद में वो ये कहता रहा कि मुझे ये पता नहीं था कि ये रिपोर्ट करा देगी। और ये भी है कि बंधक बना के भी रखा जाता था कई महिलाओं को, उन्हें बाहर जाने की इजाज़त नहीं थी। मतलब एक बार आप फंस गए ब्रह्म कुमारी के चक्कर में तो आप उनके कैदी के तरह हो जाते हो। दरअसल आप देखिए भाई, ये भी होता है कि मुझे लगता है इस किस्म की मानसिकता के लोग ही ऐसी घिनौनी करतूतों को अंजाम देते हैं। वो व्यक्ति क्या बोल रहा है कि मुझे ये मालूम नहीं था कि ये रिपोर्ट करा देंगी। मतलब महिलाओं को ये समझते हैं कि ये बाहर जाएंगी नहीं, हमने कब्जा बना रखा है, हमने इनको बंदी के टाइप बना रखा है और ये ब्रह्म कुमारी आश्रम से बाहर तो जा नहीं पाएंगी, तो रिपोर्ट तो कर नहीं पाएंगी। तो उसको ये आश्वासन था, अपने ऊपर ये भरोसा था कि ये बाहर नहीं निकल पाएंगे और बाहर नहीं निकल पाने की वजह से उस व्यक्ति ने क्या किया, जो खुद संचालक है, उसने महिला के साथ दुष्कर्म किया। और जब महिला बाहर गई तो वो पुलिस के सामने भी ये बोलता है कि मुझे पता नहीं था रिपोर्ट करा देंगे। मतलब क्राइम कर दिया, अंजाम दे दिया, अब कह रहा है मुझे पता नहीं था कि ये रिपोर्ट करा देंगे। मतलब पता होता तो ना करता, लेकिन अगर उसे ये पता था कि ये नहीं जा पाएंगे तो ये क्राइम करने के लिए खुला छोड़ा छूटा हुआ था। ये हाल है इन लोगों के और ये दुनिया भर का तमाम ज्ञान फैलते रहते हैं। ये हाल है भाई दोस्तों इन लोगों के। जरा देखिए ये ब्रह्म कुमारी की सच्चाइयाँ आप देख रहे हैं। और भी देखिए, तो मैं एक दूसरा आर्टिकल भी आपको दिखाता हूँ क्या क्या इन पे आरोप हैं।
आ, ये देखिए भाई, बागपत के ब्रह्म कुमारी आश्रम में मिली महिला की बॉडी, अब तक क्या क्या पता चला। अब दोस्तों ये देख लीजिए, ब्रह्म कुमारी आश्रम एक बार फिर चर्चाओं में आ, आ गया है। दरअसल उत्तर प्रदेश के बागपत में स्थित ब्रह्म कुमारी आश्रम में brahma kumari didi का शव मिला है। brahma kumari didi का शव फांसी के फंदे से लटका लटका मिला। अब ये भाई, ये खबर बहुत ज़्यादा पुरानी नहीं है, ये यूपी की खबर है, यूपी तक में ये छपी थी। और ये घटना कब की है? 8 मार्च 2024। अब सोचिए भाई, एक महीने से भी कम अभी, आज अप्रैल हुआ है, ये मार्च की ही खबर है। तो ये हो रहा है दरअसल में, आप देख रहे हो ब्रह्म कुमारी आश्रम में क्या-क्या चीजें चलती हैं। और देखिए मैं आपको पुरानी खबरें, ये कोई नई खबरों के बारे में ही नहीं कि अभी ये करप्ट हो गया है तो अभी ये सारी चीजें हैं, मैं आपको पुरानी खबर भी दिखा देता हूँ। ये देखिए, ब्रह्म कुमारी आश्रम साधिका ने सेवादारों पर लगाया दुष्कर्म का आरोप। ये दैनिक भास्कर का आर्टिकल है, ये दो दस साल पहले, पहले का है, यानी 2014 का। अब देखिएगा, राजधानी के लिंक रोड पर, लिंक रोड नंबर 3 पर स्थित ब्रह्म कुमारी आश्रम की एक साधिका ने आश्रम के ही सेवादारों पर दुष्कर्म का आरोप लगाया है। साधिका का आरोप है कि भोपाल आश्रम की प्रमुख अवधेश बहन ने जबरन उसका गर्भपात भी कराया। पहले वर्ष 2010 में उसके साथ सिंगरौली आश्रम में दुष्कर्म हुआ। इसके बाद उसे भोपाल आश्रम भेज दिया गया। भोपाल में वर्ष 2012 में दोबारा उसके साथ आश्रम में दुष्कर्म हुआ। इस बार उसने शिकायत की तो उस पर चोरी का आरोप लगाकर आश्रम से बाहर कर दिया गया। पीड़िता का मूल रूप से छतरपुर, पीड़िता मूल रूप से छतरपुर की रहने वाली है। उसने छतरपुर एसपी को शिकायत की है। पुलिस ने भोपाल आश्रम की प्रमुख व दो सेवादारों के खिलाफ शून्य पर एफआईआर दर्ज कर ली है। उधर आश्रम प्रमुख अवधेश बहन का कहना है कि शिकायत करने वाली महिला का आचरण ठीक नहीं था, इसलिए उसे आश्रम से निकाल दिया गया। इस वजह से वह आरोप लगा रही है। ये दरअसल देखिए क्या हो रहा है, यानी कि उसने जो brahma kumari didi थी उसको बाहर निकाला, उसने बताया कि उसके साथ दुष्कर्म किया गया, जब वो प्रेग्नेंट हो गई तो जबरदस्ती उसका गर्भपात कराया गया, उसके बाद दोबारा फिर से दुष्कर्म हुआ और जब उसने शिकायत करने की कोशिश की तो उसको आश्रम से निकाल दिया गया और उसका कैरेक्टर खराब बता दिया गया। ये हाल है। छतरपुर एसपी नीरज पांडे के मुताबिक पीड़ित साधिका 26 साल की थी। उन्होंने अपने बयान में बताया कि आर्थिक तंगी के कारण वर्ष 2001 से उस एक में उसने ब्रह्म कुमारी आश्रम छतरपुर में आश्रय लिया था। यहाँ की संचालिका शैलजा बहन के सानिध्य में उसने सेवा करते हुए आश्रम में ही अपना जीवन गुजारा।
वर्ष 2004 में शैलजा बहन ने उसे भोपाल आश्रम भेज दिया। वर्ष 2006 में उसे ब्रह्म कुमारी का दर्जा देकर उसे सिंगरौली आश्रम भेज दिया गया। 2006 से 10 तक वह सिंगरौली आश्रम में ही रही। पीड़िता का आरोप है कि वह वर्ष 2010 में यह ब्रह्म कुमार प्रसाद भाई ने उसके साथ पहले छेड़छाड़ की और फिर दुष्कर्म। शिकायत करने पर अवधेश बहन ने उसे भोपाल बुलाकर उसका गर्भपात करा दिया, उसे चुप रहने कहा गया। वर्ष 2012 में भोपाल आश्रम में ब्रह्म कुमार प्रेम भाई ने उसके साथ दुष्कर्म किया। इसकी शिकायत करने पर आश्रम प्रमुख अवधेश बहन ने उस पर चोरी का आरोप लगाते हुए आश्रम से बाहर निकाल दिया। एसपी पांडे ने बताया कि दोनों ही मामले अलग अलग हैं, इसलिए दो एफआईआर की गई हैं। पहला मामला सिंगरौली का, इसलिए इसमें वहां के प्रसाद भाई और भोपाल आश्रम की संचालक अवधेश बहन के खिलाफ दुष्कर्म और साक्ष्य मिटाने की धाराओं के तहत एफआईआर दर्ज की गई है। दूसरा मामला भोपाल का है, वहां के सेवादार प्रेम भाई पर दुष्कर्म का मामला दर्ज किया गया है। तो अब देखिएगा कि ये सारी चीजें ब्रह्म कुमारी आश्रमों में चल रही हैं और लोग फिर भी जाके लुट रहे हैं। तो ये थी दरअसल ब्रह्म कुमारी की असलियत जो आपको न्यूटन सर ने दिखाई, मैंने आपको ये आर्टिकल्स दिखाए।